हनुमानजी से सीखें ये तीन बाते, कभी दुखी नहीं होंगे दोस्तों। जिंदगी में कभी-कभी ऐसा समय भी आ जाता है कि जब हम इतने डाउन हो जाते हैं कि ऐसा लगता है जैसे सब कुल खत्म हो गया हो। हमें सकारात्मक विचार आने ही बंद हो जाते हैं और हमें नकारात्मक विचार पूरी तरह से पैर लेते हैं। आप सभी के लिए 60 में ही सही। आज मैं श्री हनुमान जी के 3 ऐसे गुणा के बारे में बात करूंगा जिसे आप अपने जीवन में भी बदलाव ला सकते हैं और काय को जीवन जीने की प्रेरणा मिलेगी। निस्वार्थ सेवा और भक्ति। जब तक हनुमान जी भगवान श्री राम के साथ रहे तब तक उन्होंने अपने आप को श्री राम के प्रति समर्पित कर दिव्य था। उन्होंने भगवान श्री राम की निस्वार्थ भाव से सेवा की, उनकी हर आज्ञा का पालन किया और रावण पर निज़म पाने के लिए श्री राम का हर कदम पर साथ दिया, क्योंकि ये भगवान श्री राम को अपना सब कुछ मानते थे। और आज इस कलयुग में बिना स्वार्थ के कोई किसी की सहायता नहीं करता। हर किसी को अपने ही स्वार्थ की पड़ी है, हर इंसान अपने ही फायदे के पीछे पड़ा है। हक तो भगवान की भक्ति भी अपने स्वार्थ के लिए करते हैं। दुख में तो भगवान माद आते हैं, लेकिन सुख में फिर हम भूल जाते हैं। इसीलिए श्री हनुमान जी के इस गुण से हमें ये सीखा लेनी चाहिए कि कभी भी किसी की सेवा या सहायता निवार्य भाव से करें। प्रभु भक्ति भी कोई स्वार्थ से न करें, प्रभु पर विश्वास रखें, फिर देखना आपका जीवन सुख और शांति से भर जाएगा। निडरता श्री हनुमान जी का ये गुण भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। माता सीता की खबर लाने लंका जारी बा श्री हनुमान जी के रास्ते में भी बहुत सारी बाधाएं आई। सुरसा जैसी राक्षसी हो या लंकिनी या फिर रागम की ट्रेंकार सेना, उन्होंने निडरता से सबका सामना किया। रावण की सोने की लंका जताई, कोई भी उनका कुछ बिगाड़ नहीं सका और सकुशल माता सीता की खबर लेकर प्रभु श्री राम के पास वापस पाए। हमारे जीवन में कई बार इतनी सारी तकलीफ आ जाती है कि हम हिम्मत हार जाते हैं, हम हर जाते हैं कि हमसे कुछ ना होगा। हम उस तकलीफ को हमारे मनोबल से बड़ा समझा लेते हैं, इसीलिए भी तकलीफ हम पर हावी होने देते हैं और हमारा हौसला टूट जाता है। श्री हनुमान जी का ये गुण हमें पे सीख देता है कि जीवन में कितने ही बड़े चैलेंजेस क्यों ना आए, बस उनका निडरता से यानी निर्भय होकर सामना करें, फिर देखना सफलता अपने कदमों में होगी। शून्य अहंकार श्री हनुमान जी को सभी देवी देवताओं से वरदान प्राप्त था और माता सीता से भी उन्हें महासिद्धि और नवनिधि का भी वरदान मिला था और वे आज भी अजर अमर हैं और अपने भक्तों की सहायता के लिए हमेशा तत्पर रहते हैं। भगवान शिव के ये रुद्रावतार होने के बावजूद उनमें अहंकार बिल्कुल नहीं था। माता सीता को रावण की कैद से लकारी वापरा लाने में भगवान श्री राम की इतनी सहायता करने के बावजूद उन्होंने इसका श्रेय प्रभु की राम के आशीर्वाद को दिया। और आज हम किसी की घोड़ी सी भी सहायता या मदद कर देते हैं तो हमें अहंकार आ जाता है। आज के समय में तो गरीब को दान देते वक्त भी लोग संलिक्रिया लेते हैं। अपनी क्षमता और प्रबलता का कभी किसी के सामने दिखावा या अहंकार न करें। अपने अई जीवन और अपनी सफलता का श्रेय प्रभु की दे।
राणा के पास क्या कुछ नहीं था, लेकिन उसके अहंकार के कारण ही उसका पतन हुआ था, क्योंकि अहंकार आपको पतन के मार्ग घर ले जाता है। दोस्तों, श्री हनुमान जी के इन 3 गुणों को अपनी जिंदगी में अपनाने से आपको अपना जीवन जीने की प्रेरणा मिलेगी और जीवन में सकारात्मकता के साथ सफलता भी प्राप्त होगी।